नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल कुक विद Pushpa में आपका स्वागत है। तो आज हम Holi की स्पेशल मिठाई बनाने जा रहे हैं, जिसे हम अहिरसे बोलते हैं। ये चावल और बूरा से बनाए जाते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर इन्हें कुछ डिफरेंट तरीके से बनाया है। ये ज़्यादातर Holi के त्यौहार पर ही हम लोग इन्हें बनाते हैं। अहिरसे खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बच्चे इन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं और बड़े ही चाव से खाते हैं। तो चलिए अहिरसे बनाना शुरू करते हैं। तो अहिरसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक किलो चावल लिए हैं, जिन्हें हमने दो तीन पानी से अच्छी तरह धो लिया है और अब हम इन चावलों को 24 घंटे के लिए पानी में भिगोकर रख देंगे। चावलों में पानी हम ऊपर तक भर देंगे, जिससे कि चावल हमारे अच्छे से भीग जाएं। 12 घंटे बाद हम इसका पानी एक बार बदल देंगे, पुराना पानी निकाल देंगे और नया पानी डाल देंगे, नहीं तो चावलों में स्मेल आने लगती है। अब चावलों को भीगते हुए हमारे 24 घंटे हो चुके हैं। अब हमने इन्हें दो तीन पानी से फिर से इन चावलों को धो लिया है और अब हम इन्हें किसी साफ कपड़े में निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरह से हम इन्हें कपड़े में निकालेंगे और कपड़े में गांठ लगाकर फिर हम कहीं पे इसे खुट्टी में टांग देंगे, जिससे इसका पानी ये एक एक बूंद करके सारा निचोड़ जाएगा। वैसे हम किसी में रखेंगे तो इसका पानी पूरी तरह से नहीं निचोड़ पाएगा। तो देखिए अब इसका पानी निचोड़ चुका है। अब मैं इसे पंखे की हवा में थोड़ी देर के लिए कपड़े में फैला दूंगी। तो इसका हल्का जो ऊपर से पानी रह गया है हल्का हल्का, वो भी सूख जाए। सूखे कपड़े में चावल को फैलाने से हमारा एक्स्ट्रा पानी जो है वो कपड़ा सोख लेगा और हमारे चावल सूख जाएंगे। अब हम इन्हें मिक्सी में पीस लेंगे। और ये चावल हमने मिक्सी में पीस लिए हैं और ये हम बारीक वाली चलनी से छान लेंगे इसको, क्योंकि इसका पाउडर मुझे बहुत ही बारीक रखना है और नमीदार पाउडर रखना है। इसमें नमी भी रहना बहुत ज़रूरी है। नमी की वजह से देखिए ये गोलियां बन रही हैं। तो इसको मैं बारीक बारीक छान लूँगी। सारे चावलों को पीस के इसी तरह छान लेना है मुझे। अब हमारे ये चावल पूरे पिस चुके हैं और छान लिए हैं हमने। अब हम इस पाउडर को ना दबा के रख देंगे, बिल्कुल दबा दबा के रखते जाएंगे, भरभरा नहीं करना है इनको, बिल्कुल दबा दबा के रख देना है जिससे इसमें नमी बनी रहे। तब हम इसमें बूरा मिलाएंगे तो हमें बूरा मिलाने में आसानी रहेगी। तो यहाँ पर ये हमारा रहा चावल का आटा जो हमने तैयार किया है अभी, और ये है हमारा बूरा। आप चाहें तो यहाँ चीनी भी पीस कर ले सकते हैं। यहाँ पर हमने बूरा लिया है और ये है हमारा 100 ग्राम कद्दूकस किया हुआ गोला। कद्दूकस करके ही गोला डालना है अगर डालना है आपको तो। और ये हमारा खोया है 200 ग्राम, हमने 200 ग्राम खोया ये घर पे ही बनाया है। इसको भी आप डालेंगे तो बहुत ही अच्छा। ये हमारी चारों सामग्री हैं अहिरसा बनाने के लिए। वैसे ज़रूरी नहीं होता है इसमें गोला डालना या खोया डालना, मगर स्वाद बढ़ाने के लिए हम यहाँ पर खोया और गोला दोनों ही इसमें यूज कर रहे हैं। तो एक किलो चावल के लिए हमें तीन पाव बूरा लेना है और 200 ग्राम खोया लेना है और 100 ग्राम गोला लेना है। तो अब हम यहाँ पर बड़े, एक बड़े बर्तन में चावल के आटे को डालते हैं और फिर एक एक करके सारी सामग्री को मिलाएंगे। इसमें हमें दूध या पानी मिलाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, खोया में ही सारा हमारा मटेरियल मिक्स हो जाएगा। अब हम इसमें पिसी हुई चीनी या बूरा मिलाएंगे। अब हम इसमें खोया डालेंगे और इन तीनों चीज़ों को हम मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर अब हम ये तीनों चीज़ों को मिक्स करेंगे। देखिए, थोड़ा सा खोया लेंगे हम और थोड़ा चावल का आटा, थोड़ा बूरा, इस तरह से थोड़ी थोड़ी तीनों चीज़ें करके मिक्स करते जाएंगे। यहाँ पर हमें पानी की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं होगी इसमें, और ना हम दूध मिलाएंगे ना पानी मिलाएंगे, इसमें कुछ भी नहीं मिलाएंगे और पूरा हमारा डो इस तरह से तैयार हो जाएगा। इत, इतने खोए में ही हम सारा मटेरियल मिक्स कर लेंगे और इसके बाद फिर हम इसमें नारियल कसा हुआ जो रखा है वो डालेंगे। और अब हम इसे मसल मसल के आटे की तरह गूंथ लेंगे। अब हम इसको चिकना कर लेंगे। और अब हम इस डो को रात भर के लिए फ्रिज में रख देंगे, जिससे ये चावल का आटा अच्छे से फूल जाएगा और टाइट भी हो जाएगा। तो रात भर इस डो को फ्रिज में रखने के बाद अब हमने सुबह इसको निकाला है। काफ़ी टाइट हो गया है हमारा ये डो। अब हम अहिरसे बनाना शुरू करते हैं। तो हमने थोड़ा सा डो लिया है और हमने इनकी छोटी-छोटी लोइयाँ बना ली हैं। इस तरह से हम इन्हें हथेलियों की सहायता से बनाएंगे, जिस तरह से आप वीडियो में देख रहे हैं। इस तरह से बना के पाँच छः इकट्ठे करके रख लेंगे हम। ज़्यादा रखेंगे तो चिपक जाएंगे नीचे से। चार पांच इकट्ठे करके रख लें ऐसे और फिर हम इन्हें सेकते हैं। कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है, ऑयल डाल दिया है हमने। इस तरह से हम इसको कढ़ाई में छोड़ देंगे एक एक करके। ज़्यादा इकट्ठे नहीं डालेंगे, नहीं तो ये चिपक जाएंगे। दो तीन दो तीन करके हम सेकेंगे इनको। अच्छा, इनको सेकते समय ध्यान रखना है, एक तरफ सेक गए दूसरी तरफ पलट देना है। बहुत से लोग इनको एक ही तरफ सेकते हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ये दोनों तरफ सेके जाते हैं तभी अच्छे से पकते हैं। और देखिए, एक एक सेकते जाएंगे और एक एक निकालते जाएंगे हम। दोनों तरफ इनको पकाना है। इस तरह से देखिए हमारे अहिरसे बहुत अच्छे से सिक गए हैं। तो इसी तरह से हम ये सारे अहिरसों को सेक लेंगे।
तो देखिए इसी तरह से हम चार पांच इकट्ठे डाल देंगे और जल्दी जल्दी से इन्हें पलटना है और फ्लेम को मीडियम ही रखना है मुझे। देखिए ये जल्दी बहुत फुर्ती का काम है, ये जल्दी जल्दी पलटना होता है, नहीं तो ये जल जाएंगे। और देखिए कितने अच्छे हमारे अहिरसे सिक रहे हैं दोनों तरफ से। तो इसी तरह से आप भी बनाएं ज़रूर अपने घर में। और देखिए तो हमारी ये अहिरसे बनाने की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आप सभी को कुक विद Pushpa की तरफ से Holi की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।